Hello guys, welcome to my channel hn classes. तो आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप जे डबल ई या नीट की एग्जाम देंगे तो, ठीक है। अगर आप सिर्फ बोर्ड एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये टॉपिक उतना खास इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। तो टॉपिक का नाम क्या है? Find the electric field due to a semicircular ring at its centre, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, ये एक रिंग है। किस टाइप की रिंग? semicircular ring है ना। तो इसकी वजह से इस पॉइंट पे electric field चाहिए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो इतना गंदा <laughs> डायग्राम बना के रखा है ना, इतना कॉम्प्लिकेटेड, लेकिन इसको मैं एकदम सिंप्लीफाई करके यहाँ पे दिखाऊंगा कि मतलब किस तरह ये डायग्राम बनती है, ठीक है। तो मतलब बेसिक से स्टेप बाय स्टेप हम लोग चीज़ों को देखेंगे कि कैसे इस डायग्राम को हम लोग कंप्लीट बिना रट्टा मारे बना सकते हैं, ठीक है। तो रट्टा मारने की कोई ज़रूरत है नहीं। और एक चीज़ मैं यहाँ पे पहले ही बता देता हूँ, आप लोग पेपर पेन लेके बैठ जाओ, ठीक है। तो जब मैं पढ़ाऊँगा आप लोग थोड़ा सा देखो, उसके बाद पॉज करो, समझो चीज़ों को, है ना, एनालाइज करो, उसके बाद लिखो, ठीक है। तो सीधा ऐसे ही नहीं करना कि मतलब देख लिया मोबाइल रख दिया कम ख़त्म, इस तरह से नहीं होगा, ओके। तो मैं यहाँ पे एकदम स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि किस तरह ये डायग्राम, अ, हम मैंने बनाया यहाँ पे, ठीक है। और एक चीज़ जो बोर्ड, बोर्ड एग्जाम की कहानी है, तो बोर्ड एग्जाम में किस लेवल तक क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको भी यहाँ पे मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ओके। देखो ध्यान से, सपोज एक वायर है, ठीक है। तो ये जो वायर है ये इन्फिनिटली लॉन्ग वायर है, ओके। तो इस वायर में पॉजिटिव चार्ज है, ओके, पूरा का पूरा ऊपर पॉजिटिव चार्ज से कॉन्टिन्यूअसली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। तो इस वायर से थोड़ी सी दूरी पे, लेट्स से ए डिस्टेंस दूरी पे, यहाँ पे क्या मिलेंगे, electric field मिलेंगे, है ना। तो वो electric field कितना है, कैसे निकाले जाते हैं, यहाँ पे जो electric field मिलेंगे, इसके जो एक्सप्रेशन होंगे, इसके जो फॉर्मूला होंगे, वो फॉर्मूला किस तरह निकाले जाते हैं वो आपको बोर्ड एग्जाम में पूछेंगे, ठीक है। और इसको मैंने सॉल्व करके रखा है लेक्चर नंबर, लेक्चर नंबर 19 में, ठीक है। और ये आज की ये लेक्चर नंबर कौन सी है, 21, ओके। तो इसमें जो electric field आएंगे कितना आएंगे, formula lambda by twice pi epsilon naught A, ठीक है। तो यहाँ पे जो electric field मिल-, मिलेंगे इसकी ये फॉर्मूला है, ठीक है, यहाँ तक। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है, सपोज एक सर्कल है, ठीक है, ये सर्कल है इस तरह की, पूरा राउंड सर्कल, इसको हमने इस तरह से ऐसे देखा। तो इस सर्कल की ये एक एक्सिस है और इस एक्सिस पे हमने सपोज एक पॉइंट लिया, इस पॉइंट पे electric field कितना होंगे, हमने निकाला था, फॉर्मूला क्या था, K Q X by X square plus A square, और यहाँ पे थ्री बाई टू। तो ये फॉर्मूला आया था, ओके। तो इसको भी हमने डिराइव किया था कौन सी लेक्चर में, लेक्चर नंबर ट्वेंटी में, ठीक है। तो आप लोग जाके देख लेना प्लेलिस्ट में, या तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो ये जो दोनों टॉपिक है, ये दोनों टॉपिक बोर्ड एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, ओके। बोर्ड एग्जाम के लिए इतना काफ़ी है, लेकिन अगर आप जे डबल ई नीट की एग्जाम दोगे तो वहाँ पे इस इतना <laughs> मतलब इजी ही बोलूँगा तो इतना इजी क्वेश्चन वहाँ पे नहीं पूछेंगे। वहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड वे में चीज़ों को देंगे, ठीक है। तो नीट जे डबल ई के लेवल के जो क्वेश्चन होंगे ये होंगे, ठीक है, जे डबल ई नीट लेवल के क्वेश्चन। तो इसको हम आज सॉल्व करेंगे, है ना, यस। तो यहाँ पे कितना Electric field होंगे because of this semicircular wire, okay, तो उसको हम निकालेंगे। और इसके जो फॉर्मूला होंगे, इसकी फॉर्मूला क्या होंगे, यहाँ पे जो Electric field होंगे उसकी फॉर्मूला होंगे के लैम्डा, एक्चुअल में यही होंगे lambda by twice pi epsilon naught A, ठीक है। अगर यहाँ से यहाँ तक जो ये डिस्टेंस है ए, ये रेडियस है, तो हम लोग यहाँ पे जो Electric field होंगे उसकी फॉर्मूला ये लिख सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो फॉर्मूला आया था कितना, इतना, ठीक है, वही फॉर्मूला यहाँ पे भी आएंगे, लेकिन कैसे आएंगे उसको डिराइव करना है हमें, है कि नहीं, यस। तो एकदम इजी करके एकदम स्टेप बाय स्टेप में चीज़ों को दिखाऊंगा आपको, तो लास्ट तक देखना वीडियो, ठीक है, ओके। और पेपर पेन लेके बैठ जाओ, हाँ, तो आप लोग इसको नोट करके रखना, ओके। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, इस डायग्राम को समझेंगे, उसके बाद डिराइवेशन करेंगे। डिराइवेशन बहुत ही ज़्यादा आसान है, ठीक है। हम लोग सोचते हैं मतलब आईआईटी लेवल के क्वेश्चन से तो थोड़ा सा ज़्यादा या बहुत कॉम्प्लिकेटेड होंगे, हाई लेवल के होंगे, ऐसे सोचते हैं, ठीक है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। तो मैं यहाँ पे एकदम आसानी से सॉल्व कर दूंगा, एकदम ईजी है डिराइवेशन। देखो पहले लेकिन डायग्राम को समझो, ओके। तो सपोज फॉर एग्जांपल ए, ये एक वायर है, स्ट्रेट वायर, इसको सपोज अपने इस तरह से बेंड कर दिया है ना, तो ये सेमी सर्कल बन जाएंगे, ओके। तो इस semicircular wire में क्या है, चार्ज है। किस टाइप की चार्ज, पॉजिटिव चार्ज, पूरा का पूरा वायर में पॉजिटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, ओके, पूरा का पूरा वायर में। जैसे रिफिल में इंक डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं ना, इंक जिस तरह रहते हैं कॉन्टिन्यूअसली, उस तरह यहाँ पे भी चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमने एक रेफरेंस लाइन बनाया, ओके, ये एक जस्ट लाइन है, रेफरेंस लाइन, ये वायर नहीं है, ओके। तो बहुत लोग यहाँ पे गलती करते हैं, इसको भी वायर मान लेते हैं, ओके। तो वायर यहाँ से यहाँ तक है सिर्फ, और यहाँ से यहाँ तक क्या है, चार्ज है, यहाँ पे कोई चार्ज नहीं है, ठीक है। तो देखो ये जो पॉइंट है इसको हम सेंटर बोल सकते हैं, ओके।
अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे और एक रेफरेंस लाइन बनाएंगे, ये एक अगेन रेफरेंस लाइन है। ओके, तो बेसिकली आप कार्टेशियन कोऑर्डिनेट जो है ना, एक्स, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ये समझ सकते हो, ठीक है। तो अभी देखो, पू-, क्योंकि हमें पूरा का पूरा वायर के लिए electric field चाहिए, है ना, तो बिकॉज ऑफ दैट हम क्या करेंगे, यहाँ पे पूरा का पूरा वायर के लिए यहाँ पे जो electric field होंगे उसके लिए एक्चुअल में हम लोग कौन सी फार्मूला यूज़ करेंगे, जो एक फार्मूला है ना, अगर एक चार्ज है उसकी वजह से यहाँ पे जो electric field होंगे, अगर ये डिस्टेंस आर हुआ तो E is equal to K Q by R square, है ना। इस फार्मूला को हम एक्चुअल में यूज़ करेंगे यहाँ पे। लेकिन कंडीशन क्या है, इस फार्मूला को यूज़ करने के लिए ये जो चार्ज है इस चार्ज को क्या होना होगा, पॉइंट चार्ज। ओके, तो अगर पॉइंट चार्ज नहीं होंगे तो इस फार्मूला को हम यूज़ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे ये जो वायर है इस वायर में तो पॉइंट चार्ज नहीं है, तो यहाँ पे कॉन्टिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब पूरा का पूरा वायर में चार्ज है, ठीक है। तो इस फॉर्मूला को यूज करने के लिए हम क्या करेंगे, हमें यहाँ पे एक छोटा सा टुकड़ा कंसीडर करना होगा, मतलब एकदम छोटा सा एक टुकड़ा यहाँ पे कंसीडर किया, बहुत ही ज़्यादा छोटा सा। क्यों? क्योंकि ये जो छोटा सा एलिमेंटल लेंथ है, ठीक है, इस लेंथ को बोला सपोज डीएल, तो इतना सा लेंथ में छोटा सा यानी पॉइंट चार्ज जितना चार्ज रहेंगे, मतलब स्मॉल अमाउंट ऑफ चार्ज यहाँ पे रहेंगे, ठीक है। तो अभी हम इस पॉइंट चार्ज को, मतलब इस डी क्यू को, इस डीएल में जितना चार्ज है डी क्यू, इसको हम पॉइंट चार्ज कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। इसको हम पॉइंट चार्ज कंसीडर कर सकते हैं। ओके, तो जब मैंने इसको पॉइंट चार्ज कंसीडर किया, यहाँ पे जितना चार्ज है उसको मैंने डी क्यू बोला और इसको पॉइंट चार्ज कंसीडर किया, तब फायदा क्या है? फायदा ये है कि तब हम इस फॉर्मूला को यूज कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इस फॉर्मूला को हम कब यूज कर सकते हैं, जब चार्ज पॉइंट चार्ज होंगे, मतलब छोटा सा स्मॉल अमाउंट ऑफ चार्ज होंगे। तो यहाँ पे भी ये स्मॉल अमाउंट ऑफ चार्ज है, तो बिकॉज ऑफ दैट हमारा क्या लाभ हुआ, हम यहाँ पे इस फॉर्मूला को यूज कर सकते हैं। यही है सिंपल कहानी। ओके, देखो अभी हम क्या करेंगे, इसकी वजह से यहाँ पे जो electric field होंगे इस पॉइंट में, और एक चीज ये डिस्टेंस कितना, ए, ए मतलब रेडियस। ओके, तो अगर ये ए हुआ तो यहाँ से यहाँ तक भी ए होंगे, है ना। तो इसकी वजह से इस पॉइंट पे जो electric field होंगे इस डायरेक्शन में होंगे। ओके, तो इसकी डायरेक्शन में ये क्यों बना है, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज से electric field निकलते हैं ऑलवेज, है ना। और एक चीज यहाँ पे जो स्मॉल डी क्यू है, मतलब स्मॉल चार्ज है, स्मॉल चार्ज की वजह से यहाँ पे जो electric field होंगे स्मॉल electric field होंगे, इसलिए हमने इसको बोला डी, ठीक है। तो यही कहानी सेम जा रही है। ओके, लेकिन यहाँ पे मैंने क्या किया, ये दो लाइन बनाया, क्यों, देखो उसको भी, ये जो डीएल है, डीएल को हमने ऐसे कंसीडर किया, ठीक है, इस तरह से कंसीडर किया। क्यों किया, जब डेरिवेशन करेंगे पता चल जाएंगे, है ना। ओके, तो यहाँ पे जो डीएल को कंसीडर किया तो यहाँ पे एक एंगल बनेंगे, इस एंगल का नाम दे देते हैं डी थीटा, मतलब छोटा सा angle because of small DL small length. Okay, तो इसका मतलब इस लेंथ ने, इस लेंथ ने यहाँ पे एंगल सबटेंड किया, एंगल बनाया कितना, डी थीटा एंगल, मतलब स्मॉल एंगल मेड बाय और सबटेंडेड बाय स्मॉल लेंथ डीएल, ठीक है। तो अभी इसकी वजह से, इस डीएल की वजह से, यानी यहाँ पे जो डीक्यू है इसकी वजह से यहाँ पे जो डीई मिला, electric field, small electric field, okay, तो ये क्या है, स्मॉल electric field. तो इस डी की मतलब ये तो एक वेक्टर है, तो इस डी के दो कंपोनेंट्स होंगे, एक इस डायरेक्शन में और एक इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो देखो अगर हम इसको थीटा कंसीडर करें, ओके, तो इस केस में ये भी थीटा हो जाएंगे क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल, ओके। तो इसका मतलब ये जो कंपोनेंट होंगे इसको हम बोल सकते हैं डी ई कॉस थीटा, ठीक है, क्योंकि आपको मालूम है कि जो कंपोनेंट, मतलब यहाँ पे जिस कंपोनेंट में थीटा अटैच होंगे उसको हम कॉस कंपोनेंट बोलते हैं, याद रखने के लिए वही करते हैं ना। लेकिन क्यों होता है, क्यों कैसे होता है, इसको हमने कॉस थीटा की जगह पे साइन थीटा क्यों नहीं कहा, ठीक है, उसका एक रीज़न है। उसके लिए जो how to break the components of vector, यानी जो रिसोल्यूशन ऑफ वेक्टर बोलते हैं ना, उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया, उसको मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप आराम से देख लेना, ठीक है। तो देखो इसको हम, ये जो कंपोनेंट है डाउनवर्ड, इसको हम बोल सकते हैं अभी डी ई साइन थीटा, ठीक है। तो डी वेक्टर के दो कंपोनेंट्स हमें मिला, एक डी ई कॉस थीटा, एक D E sine theta. Okay, similarly यहाँ पे जैसे हमने डीएल लिया, यहाँ पे भी हम डीएल ले सकते हैं, ठीक है। तो इस डीएल की वजह से भी, यहाँ पे जो ये डीएल लिया हमने, इसकी वजह से भी यहाँ पे electric field मिलेंगे, इसको हम ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, है ना, और इसको हम बोल सकते हैं डी थीटा। ओके, तो इसकी डायरेक्शन कौन सी होंगे, ये होंगे, ठीक है। तो अभी देखो ये जो डी ई मिला हमें यहाँ पे, डी ई, ये तो एक वेक्टर है, इसका भी दो कंपोनेंट्स होंगे, एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में, ठीक है, और एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में, ऊपर की डायरेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे इसको हमने थीटा लिखा, इसको भी हम थीटा लिख सकते हैं। अगर ये थीटा होंगे तो इसको भी हम थीटा बोलेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब इसकी जो इस डायरेक्शन में कंपोनेंट होंगे, जिसको मैंने ब्लैक कलर से ड्रॉ किया, तो इसको हम बोल सकते हैं डी ई कॉस थीटा, और इसको हम क्या बोलेंगे, डी ई साइन थीटा।
तो ऑब्वियस सी बात, यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये दोनों वेक्टर्स, ये दोनों वेक्टर्स क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में है और दोनों इक्वल है, ठीक है। ये भी डी साइन थीटा, ये भी डी साइन थीटा, तो दोनों एक दूसरे से क्या होंगे, कैंसिल हो जाएंगे। तो रहेंगे क्या, सिर्फ डी ई कॉस थीटा रहेंगे। ओके, तो यहाँ पे एक कहानी है। कहानी ये है कि इस पॉइंट पे जो electric field मिला, कितना मिला, D E cos theta, D E cos theta, मतलब two into D E cos theta बोल सकते हो, two into D E cos theta बोल सकते हो, ठीक है। लेकिन क्या ये जो electric field two into D E cos theta, क्या इसको हम टोटल electric field बोल सकते हैं? टोटल electric field बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो ये जो टू डी ई कॉस थीटा मिला किसकी वजह से मिला, इस डी एल की और इस डी एल की दोनों की वजह से मिला। ओके, यहाँ पे तो और बहुत सारा डी एल होंगे, यहाँ पे भी डी एल होंगे, यहाँ पे भी डी एल होंगे, है ना। तो इस तरह से बहुत सारा डी एल यहाँ पे हर जगह पे होंगे, ठीक है। तो सपोज यहाँ पे हंड्रेड डी एल मिला हमें, तो यहाँ पे इस पॉइंट पे टोटल electric field कितना होंगे, hundred into D E cos theta, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन में क्या पूछा गया उसको देखो, क्वेश्चन में पूछा electric field due to a semicircular circular ring at its centre, मतलब पूरा का पूरा रिंग के लिए यहाँ पे electric field चाहिए। तो अगर हमें हंड्रेड डी एल यहाँ पे मिलते, सपोज हंड्रेड ही है, तो हम टोटल electric field यहाँ पे कितना लिख सकते हैं, हंड्रेड डी कॉस थीटा, ठीक है। लेकिन हमें ये पता ही नहीं कि यहाँ पे कितना डी एल इस तरह से हम ले सकते हैं, ठीक है। हंड्रेड, थाउजेंड, बहुत सारा जितना हो सके ले सकते हैं, ठीक है। इन्फिनिट नंबर ऑफ डी एल ले सकते हैं। तो एग्जैक्ट नंबर हमें नहीं पता, बिकॉज ऑफ दैट हम यहाँ पे इस तरह से नहीं लिख सकते कि हंड्रेड होंगे या वन थाउजेंड होंगे या कुछ होंगे। तो उसके लिए हमारे पास टेक्निक क्या है, हमारे पास टेक्निक है इंटीग्रेशन, ठीक है। तो इंटीग्रेशन क्या करेंगे, इंटीग्रेशन एक्चुअल में इंटीग्रेशन की काम ही है कि चीज़ों को जोड़ना, एड अप करना, ठीक है। इंटीग्रेशन हमें ऐड करके देंगे चीज़ों को, छोटी छोटी जो चीज़ें होंगे उसको ऐड करके पूरा का पूरा होल अमाउंट को देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो डी कॉस थीटा है, ये electric field किसकी वजह से है, डी, डी एल की वजह से। फिर यहाँ पे इस डी एल की वजह से यहाँ पे डी कॉस थीटा मिलेंगे, इस डी एल की वजह से यहाँ पे डी कॉस थीटा, और इस डी एल की वजह से यहाँ पे डी कॉस थीटा, ऐसे बहुत सारा डी कॉस थीटा मिलेंगे। तो इंटीग्रेशन में क्या करना है, इन D L, इन डी कॉस थीटा को सब यहाँ पे जितना भी डी कॉस थीटा मिलेंगे सबको क्या करना है, जोड़ना है, ठीक है। तब क्या मिलेंगे हमें, टोटल electric field. तो इंटीग्रेशन क्या करेंगे, उसको जोड़ के एड अप करके हमें देंगे। ओके, तो उसके लिए क्या करना होगा, एक यहाँ से यहाँ पे जो डी कॉस थीटा देख रहे हो, यहाँ से एक डी कॉस थीटा को लेना है और इसको इंटीग्रेट करना है, ठीक है। तब जाके हमें क्या मिलेंगे, total electric field at this point.
ठीक है, देखो एक बार आया कि नहीं समझ में। ओके, इजी है, मतलब उतना टफ है नहीं। और एक चीज़ देखो, ये जो डायग्राम है, ये डायग्राम जैसे मैंने स्टेप बाय स्टेप बनाया ना, तो इससे ये मैच कर पा रहे हो कि नहीं, देखो एक बार, होगा। ओके, खुद पेपर पेन लेके ड्रॉ करो। ओके, अभी करो। हम्म, हाँ, ड्रॉ कर रहे हो। हम्म, ओके, तो हमें फाइनली क्या निकलना है, इस फॉर्मूला को डिराइव करना है। ठीक है, तो ये निकलते ही कि नहीं उसको देखना है, होगा। ओके, तो इसको मिटा दूं मैं। और एक चीज़, मैं ये जो टॉपिक समझा रहा हूँ, जो बुक फॉलो कर रहा हूँ उसका नाम है एस एल अरोरा। ठीक है, तो आप लोग वहाँ पे जब मैच करके देखोगे, मैंने हर टॉपिक को एकदम सीरियली सिस्टमेटिकली बिगिनिंग से समझा रहा हूँ। ठीक है, तो एक टॉपिक को भी मिस नहीं किया, एकदम बिगिनिंग से स्टार्टिंग से समझा रहा हूँ। और मेन जो इम्पोर्टेंट काम मैं यहाँ पे कर रहा हूँ वो क्या है कि टॉपिक को समझाने के बाद उसके अंदर जो क्वेश्चंस होंगे, उस टॉपिक के ऊपर जो क्वेश्चंस होंगे, उन क्वेश्चंस को भी मैंने यहाँ पे सॉल्व कराया। ठीक है, तो उससे क्या होंगे, आपका कॉन्सेप्ट में कॉन्फिडेंस बिल्ड होंगे, आपका जो कॉन्सेप्ट में स्ट्रांगनेस होंगे वो बिल्ड होंगे। ठीक है, तब क्वेश्चन एग्जाम में जिस टाइप का भी क्वेश्चन है आप आराम से सॉल्व कर पाओगे। और मेन चीज़ क्या कि लोग जो जे डबल ई नीट से डरते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट है जे डबल ई नीट के क्वेश्चंस देखने से मतलब डर जाते हैं। ठीक है, तो वो डर खत्म हो जाएंगे आपका। ठीक है, तो जब टॉपिक को पढ़ोगे, क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, उसके बाद क्या होंगे, आपका वो डर खत्म हो जाएंगे, आप एकदम कॉन्फिडेंट रहोगे और जो भी जिस टाइप का क्वेश्चन है आराम से सॉल्व कर लोगे। ठीक है, ये एकदम स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, एकदम बेस्ट पॉइंट है। ठीक है, तो आप लोग इसको फॉलो करना, हर टॉपिक के बाद क्वेश्चंस को सॉल्व करना। ठीक है, अभी ध्यान से देखो, हम लोग इस डिराइवेशन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, देखो एक्चुअल में क्या है, अगर ये जो डी एल एलिमेंट है इसमें इलेक्ट, इलेक्ट्रिक चार्ज कितना है, small electric charge D Q है। ठीक है, तो डी क्यू की वजह से यहाँ पे जो Electric field मिल रहा है कितना मिल रहा है, डी। ठीक है, तो डी क्या है, D E is the electric field, small electric field लिख देते हैं, small electric field, okay, due to D Q. Okay, तो डी क्यू की वजह से डी ई क्या है, एक Electric field है, स्मॉल Electric field. और एक चीज़ मैं इस, इसका इन सब चीज़ों का जो पढ़ा रहा हूँ पूरा का पूरा चैप्टर का नोट्स दे दूंगा। ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर लेना पीडीएफ। ओके, देखो ध्यान से, तो ये जो डी है, इस डी को हम लिख सकते हैं के D Q by A square. Actual में क्या है, अगर यहाँ पे एक चार्ज है, यहाँ पे आर डिस्टेंस लिया हमने और इस जगह पे इस पॉइंट पे जो Electric field होंगे इसको लिख सकते हैं के क्यू बाय आर स्क्वायर। अगर मैं इसको ए ले लूँ तो क्या लिखेंगे, यहाँ पे ए स्क्वायर लिखेंगे, है कि नहीं? यस। तो अगर मैं यहाँ पे डी क्यू ले लूँ तो इसमें क्या लिखेंगे, डी क्यू लिखेंगे, एकदम सिंपल कॉन्सेप्ट। तो वही मैंने किया, यहाँ पे देखो ये डी क्यू है, डी क्यू की वजह से यहाँ पे जो Electric field है डी, और डी के फॉर्मूला क्या लिखेंगे, K D Q by A square. A क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है इसको हमने बोला ए, ठीक है। ये ए देख पा रहे हो, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस ए है, तो रेडियस है, ये जितना होंगे ये भी उतना होंगे, ठीक है। ये सिंपल चीज़ है, आप समझ सकते हो। अभी देखो ये जो डी क्यू है, डी क्यू को हम क्या लिख सकते हैं, एक्चुअल में जो लीनियर चार्ज डेंसिटी है, क्या बोला मैंने, लीनियर चार्ज डेंसिटी, ओके। तो लीनियर चार्ज डेंसिटी को हम लिख सकते हैं charge by charge by length, okay, charge by length. तो लीनियर चार्ज डेंसिटी का सिंबल क्या है, लैम्डा, और यहाँ पे चार्ज को सपोज हमने डी क्यू लिखा तो लेंथ को लेकर क्या लिखेंगे, डी एल लिखेंगे। तो यहाँ से आप D Q is equal to lambda D L लिख सकते हो, है कि नहीं? यस, देखो एक बार, तो इस डी क्यू की जगह पे हम लिख सकते हैं लैम्डा डी एल और यहाँ पे ए स्क्वायर, ओके। तो अगेन जो एक है ना एंगल की रूल एक है, देखो सपोज ये एक कर्व है, ठीक है, इसको हम कर्व को क्या बोलेंगे, यानी मान सकते हो ऐसे पूरा का पूरा सर्कल ही इमेजिन कर लो, एक है सेंटर, ठीक है। तो ये जो कर्व है इसको हम बोलेंगे आर्क, और ये सेंटर, तो सेंटर पे जो एंगल बना रहे सपोज इसको बोला थीटा, और ये जो रेडियस है इसको बोला ए, ओके। अभी देखो इस केस में जो थीटा होंगे, थीटा की फॉर्मूला क्या है, arc by radius, okay, arc by radius. तो यहाँ पे ये आर्क है, सपोज मैंने इस आर्क को डीएल बोला, तो डीएल बाय रेडियस को क्या लिखेंगे, ए लिखेंगे। तो इसका मतलब थीटा इज इक्वल टू क्या लिखा, डीएल बाय ए। सिमिलरली यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये क्या है, ये डीएल एक आर्क है, यस आर्क है, तो ये डीएल आर्क है और डीएल कितना एंगल बना रहा है यहाँ पे, डी थीटा एंगल। तो इसका मतलब d theta is equal to क्या लिख सकते हैं, आर्क बाय रेडियस। तो डीएल बाय रेडियस कितना, ए, ओके। तो d theta is equal to कितना लिख सकते हो, आर्क बाय रेडियस, यानी डीएल बाय ए लिख सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ d theta is equal to क्या लिखोगे, आर्क बाय रेडियस, यानी डीएल बाय ए।
ओके, आया समझ में यहाँ तक? देखो, ओके, तो यहाँ पे ये जो dl है, dl को हम लिख सकते हैं k लैम्डा, dl को a d थीटा लिख सकते हैं, a d theta divided by a square. Okay, तो यहाँ पे एक a कैंसिल हो जाएंगे, lambda d theta divided by a लिख सकते हैं अभी। तो ये क्या आया, ये dE आया, ठीक है, यहाँ तक देख लो एक बार। तो हमने क्या किया यहाँ पे, ये सिंपल है एकदम, आप लोग नाइन टेन में भी मिले होंगे, मैथ्स में हर जगह पे मिलते ही रहते हैं। थीटा इज इक्वल टू क्या, आर्क बाय रेडियस, ये बेसिक फार्मूला है, ठीक है। तो आर्क को हमने क्या लिखा यहाँ पे, डीएल लिखा, तो रेडियस ए है, तो हमने यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दिया, काम खत्म। ओके, तो अभी देखो टोटल Electric Field जिसको हमने सपोज ई बोला, ओके, ये क्या है, total electric field due to the semicircular ring at this point, यानी एट सेंटर। तो ये जो ई है टोटल Electric Field, इसको हम क्या लिखेंगे, integration D E cos theta, ठीक है। तो डी ई कॉस थीटा को जब इंटीग्रेट करेंगे तब क्या मिलेंगे, टोटल Electric Field, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेट करना है अभी, तो क्या करेंगे, ये जो डी ई है, डी ई की जगह पे क्या बिठाएंगे, एक काम करता हूँ ना, इसको मिटा देते हैं, आप लोग नोट कर लो, ठीक है। वीडियो को पॉज करो और लिखो चीज़ों को, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना मतलब स्क्रीनशॉट ले लिया रख दिया बाद में लिखेंगे, ऐसा नहीं सोचना, अभी लिखो, ठीक है। ओके, बी सिंसियर। तो क्या करना है हमें, इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है, ठीक है। तो देखो ये जो इंटीग्रेशन है यहाँ पे हम लिखेंगे d की वैल्यू, ठीक है, E is equal to integration d की जगह पे क्या लिखेंगे, जो मिला k lambda d theta by a, k lambda d theta by a, और यहाँ पे कॉस थीटा। तो ये जो इंटीग्रेशन होंगे इसको हम लिखेंगे माइनस नाइन्टी टू प्लस नाइन्टी। अभी आप सोच रहे होंगे कैसे लिख दिया मैंने माइनस नाइन्टी प्लस नाइन्टी। देखो इजी है, एक्चुअल में क्या है, ये जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ओके, ये क्या है नाइन्टी और ये क्या है नाइन्टी। तो अगर मैं इसको यहाँ से स्टार्ट करूँ, ऐसे स्टार्ट करूँ, या तो ऐसे भी बोल सकते हो, यहाँ से मैंने नीचे गया, ठीक है, और यहाँ से मैंने ऊपर आया, तो कितना गया, नाइन्टी ही गया ना, ओके। तो दोनों का डायरेक्शन अलग है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक के आगे माइनस लगाएंगे। तो ये क्योंकि डाउनवर्ड आ रहे हैं ना, तो ऐसे आ रहे हैं, ओके, तो इसको हमने बोला माइनस नाइन्टी, ऐसे जा रहे हैं, इसको हमने बोला प्लस नाइन्टी। एक्चुअल में ये नाइन्टी ही है, माइनस प्लस छोड़ो, तो ये भी नाइन्टी ये भी नाइन्टी, तो माइनस प्लस क्यों लिखा, क्योंकि एक ऑपोजिट, एक दूसरे से दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो लिमिट लिखा हमने, इसको यहाँ पे देखो, यहाँ से यहाँ से ऐसे गया तो इसको हमने बोला माइनस नाइन्टी, और यहाँ से ऐसे गया इसको बोला प्लस नाइन्टी। तो पूरा का पूरा पूरा का पूरा ये semicircular ring कवर हुआ कि नहीं, ठीक है। तो इंटीग्रेशन में क्या है कि पूरा का पूरा जो रिंग है, अगर लेंथ की बात करें तो पूरा का पूरा लेंथ को कवर करना होता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल जो हमने सोल्व किया था 90 नंबर लेक्चर में electric field due to a long wire, वहाँ पे क्या था कि ये है माइनस इन्फिनिटी और ये प्लस इन्फिनिटी, ठीक है। तो वहाँ पे जो इंटीग्रेशन किया था माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी किया था, ठीक है। तो इसका मतलब पूरा का पूरा वायर कवर थे, ठीक है। तो यहाँ पे भी जब मैंने ये वाला 90 लिया, ये वाला 90 लिया तो इतना सा हिस्सा कवर हो गया। जब मैंने ये वाला 90 लिया तो यहाँ से यहाँ तक इतना सा हिस्सा कवर हो गया। तो बेसिकली माइनस नाइन्टी टू प्लस नाइन्टी जब मैंने किया तो ये पूरा का पूरा semicircular ring, ये पूरा का पूरा वायर कवर हो गया, ठीक है। तो वही है। अभी क्या करोगे यहाँ पे, हाँ जो कांस्टेंट है उसको बाहर लेके आओ, के कांस्टेंट है, लैम्डा कांस्टेंट है, ए कांस्टेंट है, ये तीनों को बाहर लेके आया। तो फिर ये कॉस थीटा और यहाँ पे माइनस पाई बाई टू और ये प्लस पाई बाई टू। अगर आप लोगों ने वो वीडियो देखा है लेक्चर नंबर 19 और 20 एंड 20, हाँ, तो ये इंटीग्रेशन आपके लिए बहुत ही आसान है। वहाँ पे भी मैंने कराया, यहाँ पे भी कराऊंगा, है ना। ओके, नहीं देखा है तो भी दिक्कत नहीं, मैं यहाँ पे एकदम बारीकी से डिटेल्स में कराऊंगा वहाँ पे जैसे किया था, ठीक है। देखो कॉस थीटा का जो इंटीग्रेशन है उसको हम लिख सकते हैं साइन थीटा, ठीक है। तो यहाँ पे ब्रैकेट लगाना होता है, ओके। तो इस यहाँ पे क्या लिखेंगे, पाई बाई टू और ये प्लस पाई बाई टू, ठीक है। तो कॉस थीटा का इंटीग्रेशन लिखा साइन थीटा, ये तो मालूम है आपको, ओके। तो देखो जो यहाँ पे थीटा है, थीटा की जगह पे पहले इस पाई बाई टू को बिठाना है, ठीक है। तो इसमें के बाई ए लिख देते हैं, साइन थीटा की जगह पे क्या लिखेंगे पहले पाई बाई टू, फिर एक माइनस लगाना होता है। यही रूल है ना इंटीग्रेशन की, ये जो ब्रैकेट तोड़ने का रूल है ये है। तो फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे, sine minus pi by two, ठीक है। बेसिकली इस थीटा की जगह पे एक बार पाई बाई टू लिखना है और एक बार माइनस पाई बाई टू लिखना है। तो मैंने वही किया, थीटा को रिप्लेस किया एक बार पाई बाई टू से और एक बार माइनस पाई बाई टू से, ठीक है। तो अभी इसको सॉल्व करना है, ओके।
आई थिंक कर पाओगे अभी आप लोग, क्योंकि मैथ्स भी तो पढ़े हो ना आप लोग। हम्म। देखो ये जो ई है, ई को हम लिख सकते हैं के लैम्डा बाई ए, ओके। तो क्या लिखेंगे, sine pi by two, okay, minus, एक फॉर्मूला है, फॉर्मूला क्या है कि sine minus theta is equal to minus sine theta, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है, उस हिसाब से sine minus ninety is equal to minus sine ninety होंगे, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस साइन नाइन्टी, ठीक है। तो ये लिख पाएंगे और यहाँ पे एक ब्रैकेट लगा देंगे, तो माइनस को हमने बाहर लेके आया। अभी देखो इसको हम लिख सकते हैं के lambda by A, sine ninety का वैल्यू कितना होता है वन, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, साइन नाइन्टी का वैल्यू वन, ठीक है। तो इसको हम लिखेंगे two K lambda by A, okay. तो ये फाइनल आंसर आ गया। इसको आप ऐसे भी रख सकते हो, ओके, लेकिन बुक में मैं भी आपको इस तरह से मिले होंगे, उसको भी दिखा देते हैं। के की वैल्यू सब्स्टिट्यूट सब्स्टिट्यूट करना है बस, टू इंटू के की वैल्यू क्या है one by four pi epsilon naught, ठीक है। फिर यहाँ पे लैम्डा बाई ए, ओके। तो ऊपर क्या लिखोगे लैम्डा, इसको काट दो two pi epsilon naught A, तो ये आ गया फाइनल फॉर्मूला, ठीक है। देखो एक बार मैच करके आए कि नहीं, हम्म, आया ना, ओके। इतना इजी है, टफ लगा क्या? नहीं ना, एकदम इजी है, लेकिन आपको दो तीन बार प्रैक्टिस कर लो, हो जाएंगे, है ना। और ये डायग्राम, डायग्राम को थोड़ा सा प्रैक्टिस करना, ठीक है, एकदम स्टेप बाय स्टेप मैंने जैसे बनाया उसको उस तरह से ही बनाना, तब मतलब लॉन्ग टर्म के लिए आपको याद रह जाएंगे, ठीक है, ओके। तो ये जो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला क्या दे रहा है हमें, electric field due to the semicircular ring at the centre, ठीक है। तो यहाँ पे जो electric field होंगे वो टोटल electric field कितना होंगे, इतना सा कर लोगे, बोलो। तो जे डबल ई नीट के एग्जाम में उस तरह की क्वेश्चन देंगे, एक ऑप्शन देंगे इस तरह से, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, है ना। जब आप एकदम बारीकी से चीज़ों को एकदम कॉन्सेप्चुअली सीखोगे, लिखते जाओगे, तब वो कंफ्यूजन नहीं होंगे, क्योंकि वहाँ पे जो चार ऑप्शंस देंगे, हम्म, क्या करेंगे, एक में देंगे two lambda by four pi epsilon naught A, वो भी करेक्ट है, है ना। और अगर ऐसे देंगे कि lambda by four pi epsilon naught A, तो वो गलत है, ठीक है। तो एक दो तीन इस तरह की मतलब जो वैल्यूज होंगे उन वैल्यूज की वजह से थोड़ा सा ये कॉन्फ्यूजिंग है, ठीक है। अगर टू की जगह पे फोर लगा दिया आप कॉन्फ्यूज हो जाओगे, सोचते रहोगे वो था कि नहीं। लेकिन अगर आप ये प्रोसेस को समझा तो आराम से वहाँ पे डिराइव करके देख सकते हो एक मिनट में, ओके। तो जब तीन चार बार प्रैक्टिस करोगे, ये अब मैं गारंटी दे रहा हूँ आप दो तीन मिनट के अंदर सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो करना प्रैक्टिस, ओके। तो इस तरह की अगर कुछ क्वेश्चंस आपके मन में है, कुछ डाउट है तो पूछना कमेंट सेक्शन में।
होगा। ओके, तो फिर आप वीडियो को शेयर कर देना और सब्सक्राइबर देख ही पा रहे हो मेरे इतना कम है, शर्म मत है मुझे बोलने में, है ना, तो आप लोग थोड़े से बढ़ा देना ना, क्या ही है। ओके, तो मदद कर देना, ठीक है, थैंक यू।